जिनकी दृष्टि छोटा है ये बदलने के लिए बात कहते हैं, हम बदलने वाले लोग नहीं हैं, हम, हम उसको बड़ा करने वाले लोग हैं।
हम्म। एक्सपेंशन।
उसको कॉन्टेक्चुअलाइज करना, उसको काल बाह्य ना होने देना, उसको प्रेजेंट चैलेंजेस और फ्यूचर को देखते हुए हमने योजना बनानी।
हम्म।
आज वैश्विक आवश्यकता को पूरा करने के लिए ग्लोबल कंसर्न है सस्टेनेबिलिटी। मैं आपको और एक उदाहरण दूं, पर्यावरण सबकी चिंता के विषय विश्व में बनी है। यूएनओ से लेके सारे तमाम देश की लीडरशिप वो कोप ट्वेंटी जैसे फोरम, कोप जैसे फोरम उसके बारे में चर्चा करती है।
हम्म। या।
जी ट्वेंटी में भी उसके बारे में चर्चा होती है। हमारी भारत की जीवन प्रवाह में क्या था? भारत में हम प्रकृति को देवता तुलन पूजा करते हैं।
हम्म।
हमको कभी कहा गया तो सांप सपेड़ों की देश है, पेड़ को पूजा करते हैं, पानी को पूजा करते हैं, मिट्टी को पूजा करते हैं।
हम्म। हम्म।
हम करते हैं पूजा, कोई रिचुअल्स के लिए नहीं करते हैं, करने के लिए नहीं करते हैं, ये विज्ञान है।
हम्म।
आज सब समझ रहे हैं कि पानी में, एयर में पेड़ हमको ऑक्सीजन देता है, उसको कैसे हम उसको भगवान मानते हैं, उसको श्रद्धा से जुड़ते हैं।
हम्म।
इसीलिए पीएम साहब ने कहा है कि मिशन लाइफ होनी चाहिए। अपनी ज़िंदगी को ठीक करो, विश्व की पर्यावरण ठीक हो जाएगा। अपने आपके हिस्से का करो, उसमें से एक जन आंदोलन बनेगा, सब लोग उसमें से जुड़ जाएंगे तो ठीक हो जाएगा। ये भारतीय सोच है, इसलिए हम कुछ नहीं परिवर्तन कर रहे हैं।
हम्म।
जो, जो पुराने चीज था उसको सिर्फ याद दिला रहे हैं और आज की परिभाषा में उसको अंकित कर रहे हैं।
कॉन्टेक्सचुअलाइज कर रहे हैं। हम्म। हम्म। ओके।
यही है एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी।
अ, मैं नट्स एंड बोल्ट्स की बात करती हूँ। जो पहले वाला जो मोड था वो था ten plus two plus three, दस साल आप स्कूल में, अ, अ, दो साल, अ, प्री कॉलेज प्री यूनिवर्सिटी होता था। और हमारे बहुत से दर्शक होंगे जो, अ, who have gone through that, आप भी उसी के प्रोडक्ट हैं, मैं भी उसी के। और जो थ्री था वो कॉलेज में था। सो टेन प्लस टू प्लस थ्री। अब जो मॉडल है वो है five plus three plus three plus four. अब इस मॉडल को ये क्या स-, हर जगह इस्तेमाल किया जाएगा और इसको कैसे, अ, कितने साल स्कूल में होगा, कितने साल कॉलेज में, और and are our teachers equipped to handle this?
ठीक है, आपने जो शुरू किया कि आप और हम पढ़े हैं टेन प्लस टू प्लस थ्री में, हम उसी में से क्लास वन से लेके अपना ग्रेजुएशन पूरा किए, फिर जो पोस्ट ग्रेजुएशन वगैरह रिसर्च वगैरह किया आगे, लेकिन बेसिक यही स्ट्रक्चर था।
हम्म। जी। जी। उसके लिए अलग, हाँ। हाँ।
उसकी पहले क्या था, इलेवन प्लस वन, एक समय था इलेवन प्लस वन प्लस टू, फिर एक समय में इलेवन प्लस टू प्लस टू, इस प्रकार की सब रचना बदले।
प्लस फोर, थ्री, इलेवन, हाँ। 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 अच्छा। हाँ।
एक विषय एनईपी की जो टोली कस्तूरी रंगन जी के नेतृत्व में बनी थी, उनको मैं एक बार पूछा कि ये रैशनल क्या है, ये five plus three plus three plus four करने में, तो इसमें तीन जोड़ा क्यों आप ज़्यादा?
हम्म। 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 हाँ। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि विश्व की विशेषज्ञों ने, ग्लोबल एक्सपर्ट ने इस विषय पर आज कॉन्सेंसस है, साइकोलॉजिस्ट और क्लिनिकल हेल्थ वाले लोग ये कह चुके हैं कि एक बच्चा जब एज थ्री में आता है, आयु तीन में पहुंचता है, तीन से आठ के अंदर उसकी ब्रेन की डेवलपमेंट एटी परसेंट हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो वो कहाँ तक आता है? तो वो क्लास टू तक आता है। इसीलिए पहली बार भारत में, पहली बार भारत में अर्ली ईसीसी जिसको हम कहते हैं, अर्ली चाइल्डहुड केयर को, चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन को हमने फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम की रिकमेंडेशन एनईपी ने किया, उसको हम इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिए इसी साल से।
हम्म।
पहले आंगनबाड़ी था, अभी भी है, शहरों में प्ले स्कूल था, जो संपन्न घर के बच्चे हैं उसमें वो भेज पाते थे, लेकिन वो नीति नहीं था कि भाई आप बाल वाटिका शुरू करोगे।
हाँ। हम्म। हम्म। वो प्ले स्कूल जाते हैं। जी। हम्म।
आंगनबाड़ी बड़े सफलता के साथ देश में आज काम कर रही है लाखों की संख्या में, लेकिन न्यूट्रिशन था, चाइल्ड केयर यानी न्यूट्रिशन था, वो सही काम कर रहा है।
पर वो चाइल्ड केयर था ज्यादातर। हाँ। न्यूट्रिशन, हाँ।
आज सरकार की प्राथमिकता में न्यूट्रिशन एक प्रायोरिटी है, लेकिन उसको शिक्षा भी देना पड़ेगा।
हाँ। जी। हाँ।
शिक्षा बर्डनस ना हो, बोझिला ना हो, स्कूल जाना लेकिन उसमें से कोई परीक्षा नहीं होगा।
हाँ। हाँ।
और हमारी घरों में संस्कार क्या था? कथा, कहानी, स्टोरी, सॉन्ग, डांस, उसी में से छोटा नन्हा बच्चा अपने लैंग्वेज, अपने भाषा, स्वाभाविक स्वाभाविक देखिए, बच्चा, बच्चे की जब मातृभाषा के महत्व क्या है, मातृभाषा के महत्व, अगर बच्चा जिस शब्द में पहला शब्द, जिस जिस आवाज़ को पहला वो समझता है, उसके कान पे जाता है, या जो पहला शब्द वो बोलता है, जिस भाषा में बोलता है, सबकी मातृभाषा अलग अलग है, हजारों संख्या में मातृभाषा हमारे देश में है।
हम्म। हम्म। और इसमें मातृभाषा भी होगा शायद, जुड़ा होगा। हाँ। हम्म। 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 जी। हम्म, हम्म, हम्म।
आज ये सारे मातृभाषा में अगर वो प्रारंभिक दिनों में, प्रारंभिक दिनों में लिखेगा और पढ़ेगा, तब उसकी चिंतन, तर्क और अनुसंधान, थिंकिंग, लॉजिक एंड रिसर्च, इसी में से जो क्रिटिकल थिंकिंग, समग्र विकास के बारे में मौलिक चिंतन होती है उसकी, ये परिप्रकाश होगा।
हम्म। हम्म।
इसीलिए सरकार ने प्राथमिकता दिया है, फाउंडेशनल स्टेज कहा है पहला फाइव को, इसको बाल वाटिका वन टू थ्री, उसको के जी वन टू थ्री भी कहा जा सकता है, और उसमें क्लास वन एंड टू, जिसकी एक मैं मानता हूँ सबसे बड़ा रिकमेंडेशन एनईपी का कोई है, आपने दो विषय उल्लेख कर ही दिया, ये मैं इसको पांच को मानता हूँ, कोहर्ट फाइव फाउंडेशनल।
ओके। हाँ। हाँ।
दूसरा भाषा, किस भाषा में पढ़ना चाहिए, उसके लिए मटेरियल क्या उपलब्ध है।
हाँ। हाँ।
मैं आज आप जब एनईपी तीन साल पूरा होने जा रहा है, मोदी जी की नेतृत्व में एनईपी बनी 2020 में, उनतीस जुलाई को बनी, इम्प्लीमेंटेशन शुरू हुआ, एक साल कोरोना के कारण थोड़ा डिरेल्ड हुआ, अभी फिर एकदम ऑन ट्रैक है।
हाँ। और इम्प्लीमेंटेशन, हाँ जी। हम्म।
ये जब तीन साल पूरा कर रहा है, तीन साल में हम लोगों ने जो वादा किया था देश के सामने, जिम्मेवारी पीएम साहब ने लिया था, उसको हमने फाउंडेशनल सेगमेंट के लिए टीचिंग लर्निंग मटेरियल बना दिए, क्लास वन टू का टेक्स्ट बुक बना दिए और इसकी इम्प्लीमेंटेशन देश भर में इसी साल से, इसी एकेडमिक ईयर से शुरू भी कर दिए, यानी एनईपी अनरोल।
हम्म। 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 ओके, एंड ये क्या राइट टू एजुकेशन में आ जाता है कि हर अ, हर गांव में, हर शहर में, अ, हर कस्बे में अ, जो है वहाँ पे लोग जा सकते हैं कि हाँ अंडर राइट टू एजुकेशन हम अपने बच्चों को यहाँ पे एडमिशन करवा सकते हैं बाल वाटिका में?
देखिए, राइट टू एजुकेशन डील किया है क्लास वन टू एट तक।
इसमें वो नहीं आता।
देखिए, ऐसी चीज़ है कि ज़रूर उसमें कोई एक पॉलिसी बनाते हुए उसकी व्यवहारिकता को भी ध्यान रखना पड़ेगा।
हाँ। हाँ। जी, जी।
आपने एक सब विषय का टीचर का क्या होगा, अभी आंगनबाड़ी में एक नेटवर्क है, प्ले स्कूल्स में एक नेटवर्क है, मूल विषय उस टीचर की कैपेसिटी क्या होनी चाहिए, उस क्या टीचर कैसे होनी चाहिए, ये सारे विषय है।
हाँ। हाँ। हम्म।
और ये कोई फैक्ट्री प्रोडक्ट तो नहीं है कि आपने एक रॉ मटेरियल चार डाल दिया और उसमें कुछ समय में प्रोसेसिंग किया और एक प्रोडक्ट निकल गया।
जी, जी। बिल्कुल। हम्म।
ये एक इवोल्यूशनरी प्रक्रिया है।
ठीक है।
इसीलिए सरकार ने कुछ थॉट की क्लैरिटी लिया है।
हम्म। हम्म। तो ये फाइव हो गया, फिर वो थ्री प्लस थ्री कौन है?
फिर आगे चल के जब बच्चा स्टैंडर्ड थ्री में जाएगा, थ्री टू फाइव नेक्स्ट थ्री हुआ, उसको हमने कहा प्रिपेरेटरी।
हाँ। हाँ। ओके।
उसमें से वो जब जब फाउंडेशन के बाद वो थोड़ा शेप लेने लगेगा, उसमें वो आएगा प्रिपेरेटरी में।
हाँ। हाँ।
फिर आएगा सिक्स सेवन एट नेक्स्ट थ्री, उसको कहा कि हमने मिडिल सेक्शन कहा गया।
हाँ। ओके, हाँ।
फिर आएगा जो ओरिजिनली जिसमें से वो एकदम तेजी पकड़ेगा उसकी विकास की, वो है class nine ten eleven and twelve, ये लास्ट फोर है।
हाँ। ओके, हाँ।
इसलिए पहला फाइव, फिर पहला five foundational, next three preparatory, next three middle, आखिरी की चार को हमने सेकेंडरी कहा है।
इसमें एग्ज़ाम सिस्टम में कोई फ़र्क आएगा? बोर्ड एग्ज़ाम जब जो होता था, एक central board of secondary education के अंडर भी आता है, तो एक आईसीएसई सिस्टम भी होता है, स्टेट बोर्ड्स होते हैं, तो क्या इसमें कोई बोर्ड एग्ज़ाम होंगे? इसमें टेस्टिंग कैसे होगा?
देखिए, अभी भी तो क्लास टेन और ट्वेल्व में हमारी बोर्ड है, वो रहेंगे।
हम्म, हम्म,
हमारे देश में साठ से ज़्यादा बोर्ड है।
हम्म,
शिक्षा एक कॉन्करेंट सूची में विषय होने के कारण राष्ट्रीय स्तर पे सीबीएसई सबसे बड़ा बोर्ड है, माने संख्या में यूपी की बोर्ड उससे ज़्यादा होगा, लेकिन ऑल इंडिया बोर्ड कहें तो सीबीएसई एक National बोर्ड है।
जी। हाँ। हम्म। हम्म।
एनआईओएस जो डिस्टेंस लर्निंग के लिए, ओपन स्कूल्स के लिए, वो एक National बोर्ड है। आईसीएसई भी एक बोर्ड है, कुछ विदेश के एक दो बोर्ड भी भारत में काम करते हैं। उसके अलावा हर एक राज्य में एक से ज़्यादा बोर्ड है, एक से ज़्यादा बोर्ड है। ये बोर्ड्स ने अपना परीक्षा अभी देश की पॉलिसी के हिसाब से बोर्ड परीक्षा होती है स्टैंडर्ड 10 और 12 में।
हम्म।
यहाँ एनईपी ने थोड़ा उसको और व्यापक किया है।
हम्म।
क्या मिडिल लेवल पे, अ, ये, अ, अ, सेकेंडरी के एट स्टैंडर्ड के बाद माने मिडिल लेवल के ऊपर भी एक बोर्ड हो सकता है क्या, एक थॉट प्रोसेस है, एनईपी ने रिकमेंड किया है।
एट्थ स्टैंडर्ड या, हाँ। हम्म।
लेकिन एनईपी की सबसे जो अलग एक अनोखा रिकमेंडेशन है कि बच्चे की होलिस्टिक प्रोग्रेस रिपोर्ट बननी चाहिए।
हम्म। हम्म।
एग्जामिनेशन तो चाहिए चाहिए, असेसमेंट भी उतनी महत्वपूर्ण है।
हम्म।